आज के इस छोटे से वीडियो में हम ये बात करेंगे कि Sound कैसे आगे बढ़ता है। आपको पता होगा कि Sound vibrating object से ही क्रिएट होता है। तो ये एक ऑब्जेक्ट है जो वाइब्रेट करेगा और ये सारे dots group of air molecules को इंडिकेट कर रहा है। जब ये ऑब्जेक्ट वाइब्रेट करता है तो ये अपने साथ वाले एयर मॉलिक्यूल्स को भी वाइब्रेट करवाता है। वही वाइब्रेशन आगे बढ़ता है और हम कहते हैं कि Sound आगे बढ़ रहा है। ये वाइब्रेशन जब हमारे कानों तक पहुंचता है तो हमें सुनने का सेंसेशन होता है। अब इसके प्रोपगेशन के कारण को थोड़ा डिटेल्स में देखते हैं। जब ये ऑब्जेक्ट आगे बढ़ता है तो ये अपने साथ वाले हवा के लेयर को धकेल कर आगे बढ़ा देता है। जब ये पीछे आता है तो इसके बीच वैक्यूम क्रिएट होता है, वही साथ वाला हवा का लेयर उसे आकर भरता है। अब दो लेयर्स के साथ इसे देखते हैं। आगे बढ़ते हुए पहला लेयर दूसरे लेयर को आगे धकेलता है, पर प्रेशर को पहुंचने में थोड़ा टाइम लगता है, तो सेकेंड लेयर थोड़ा डिले से मूव करता है। इसी लॉजिक को आप सारे लेयर्स पे लगा दें तो आपको दिखेगा एक सुंदर पैटर्न, जिस पैटर्न में Sound propagate करता है।